आस्ट्रेलिया महाद्वीप जो है ये क्षेत्रफल और जनसंख्या की दृष्टि से विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है। जनसंख्या भी कम है यहाँ पर और क्षेत्रफल भी कम है, तो विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है क्षेत्रफल और जनसंख्या की दृष्टि से ऑस्ट्रेलिया। ये चारों ओर जल से घिरा है। आस्ट्रेलिया महाद्वीप चारों ओर जल से घिरा होने के कारण इसे द्वीपीय महाद्वीप भी कहा जाता है। कंगारू भी यहाँ पर सर्वाधिक पाए जाते हैं, इसलिए लैंड ऑफ कंगारू भी आस्ट्रेलिया महाद्वीप को कहा जाता है। लैंड ऑफ गोल्डन फ्लीस भी ऑस्ट्रेलिया को कहा जाता है। प्यासी भूमि का देश या महाद्वीप ओशिनिया महाद्वीप, तो ये है इसके उपनाम। प्यासी भूमि का देश या महाद्वीप ओशिनिया महाद्वीप, land of kangaroo, land of golden fleece और द्वीपीय महाद्वीप। ऑस्ट्रेलिया पहुंचने वाला पहला व्यक्ति कौन था? William Johnston. ऑस्ट्रेलिया पहुंचने वाला पहला व्यक्ति था विलियम जॉन्सटन। और वास्तविक खोज का श्रेय किसे जाता, जाता है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की? जेम्स कुक को। हॉलैंड के जो विलियम जेम्स हैं, इन्होंने इसका नाम क्या रखा? ऑस्ट्रेलिया का न्यू हॉलैंड रखा था। ऑस्ट्रेलिया के विलियम जेम्स ने ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का नाम न्यू हॉलैंड रखा था। और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के मूल निवासियों को क्या कहा जाता है? अबोरिजिनल कहा जाता है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के मूल निवासियों को अबोरिजिनल कहा जाता है। और ऑस्ट्रेलिया पहुंचने वाला पहला व्यक्ति था विलियम जॉन्सन और वास्तविक खोज का श्रेय जाता है जेम्स कुक को 1770 में। ऑस्ट्रेलिया की विश्व की 0.51% जनसंख्या निवास करती है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में जनसंख्या की दृष्टि से विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है, इसलिए यहाँ पर विश्व की कितने प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है? 0.51% जनसंख्या निवास करती है। अब आती है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की जल संधियां कौन कौन सी हैं। पहली आती है टोरस जल संधि। यह टोरस जल संधि जो है यह अरापुरा सागर और कोरल सागर को जोड़ती है। टोरस जल संधि जो है यह अरापुरा सागर और कोरल सागर को जोड़ती है। फिर आती है बोस जल संधि, यह हिंद महासागर और तस्मानिया सागर को जोड़ती है। बोस जल संधि हिंद महासागर और तस्मान सागर को जोड़ती है। फिर आती है अपने कुक जल संधि। कुक जल संधि जो है ये उत्तरी और दक्षिणी न्यूजीलैंड के बीच प्रशांत महासागर और तस्मान सागर को जोड़ती है। तीन जल संधियां हैं, टोरस अरापुरा सागर और कोरल सागर को जोड़ती हैं, बोस हिंद महासागर और तस्मान सागर को जोड़ती हैं, कुक जल संधि प्रशांत महासागर और तस्मान सागर को जोड़ती हैं। फिर आता है इसमें ग्रेट बैरियर रीफ। ये ग्रेट बैरियर रीफ क्या है? ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर प्रशांत महासागर में विश्व की सबसे बड़ी अवरोधक प्रवाल भित्ति है। ये एक प्रकार की अवरोधक प्रवाल भित्ति है। कहां पर है? ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर प्रशांत महासागर में, जिसकी लंबाई कितनी है? 1920 किलोमीटर। और इसे क्या कहा जाता है? पानी में बगीचा उपनाम से भी इसे जाना जाता है ग्रेट बैरियर रीफ को। और ये सबसे बड़ी विश्व की अवरोधक प्रवाल भित्ति है।
अब आते हैं ऑस्ट्रेलिया के मरुस्थल कौन कौन से हैं। ऑस्ट्रेलिया के मरुस्थल के चार भाग हैं, ग्रेट शेडी, गिब्सन, सिम्पसन और ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल। ये चार भाग हैं ऑस्ट्रेलिया के मरुस्थल के, ग्रेट शेडी, गिब्सन, सिम्पसन और ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल। अब है आयर झील। ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल में पवन की उड़ाव क्रिया से निर्मित ऑस्ट्रेलिया की सबसे बड़ी झील तथा विश्व की सबसे बड़ी अपवाहन झील कौन सी है? आयर झील। ये ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल में हवा के बहाव की क्रिया से निर्मित है और ऑस्ट्रेलिया की सबसे बड़ी झील है या आयर झील, और विश्व की सबसे बड़ी अपवाहन झील भी आयर झील है। अब आती है ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, जिसे महान विभाजक श्रेणी के नाम से भी जाना जाता है। ये कहां पर स्थित है? यह ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी भाग में फैली पर्वत श्रेणी ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है और इसमें स्थित कोसियुस्को चोटी ऑस्ट्रेलिया की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। पर्वत चोटी आप याद रखें, आस्ट्रेलिया महाद्वीप की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? कोसियुस्को। और किसमें स्थित है? ग्रेट डिवाइडिंग रेंज में। और इसकी ऊंचाई कितनी है? 2230 मीटर। कोसियुस्को ऑस्ट्रेलिया की सबसे ऊंची चोटी, एशिया की माउंट एवरेस्ट, अफ्रीका की किलिमंजारो, उत्तरी अमेरिका की माउंट मैकिनले या दिनाली, दक्षिणी अमेरिका की एंका ह्यूमा या एंका गुआ, और ऑस्ट्रेलिया की कौन सी है? कोसियुस्को। मकर रेखा जो है यह आस्ट्रेलिया महाद्वीप के मध्य से गुजरती है। मकर रेखा आस्ट्रेलिया महाद्वीप के मध्य से गुजरती है। आस्ट्रेलिया महाद्वीप के मध्य से कौन सी रेखा गुजरती है? मकर रेखा गुजरती है। अब आती है आस्ट्रेलिया महाद्वीप की नदियां कौन कौन सी हैं? मर्रे और डार्लिंग। डार्लिंग जो नदी है यह ऑस्ट्रेलिया की सबसे बड़ी नदी है। दो नदियां हैं, मर्रे और डार्लिंग। डार्लिंग नदी जो है यह ऑस्ट्रेलिया की सबसे बड़ी नदी है। अब आता है डाउन्स, ये एक प्रकार का घास का मैदान है। शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान, जिसे ऑस्ट्रेलिया का ब्रेड बास्केट या रोटी की टोकरी कहते हैं, क्या कहलाएगा? डाउन्स कहलाएगा। तो ये डाउन्स जो है ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान है। अब आता है विली विली चक्रवात। यह ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पूर्व में आने वाला उष्ण कटिबंधीय चक्रवात है। विली विली चक्रवात कहाँ आते हैं? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में उष्ण कटिबंधीय चक्रवात। फिर आता है ब्रिक फील्डर, ये अपने पवनों में पढ़ लिया है पहले ही, ब्रिक फील्डर हवा है एक प्रकार की गर्म पवन। तो ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल में चलने वाली गर्म पवन क्या कहलाती है? ब्रिक फील्डर कहलाती है। अब आते हैं ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के खनिज कौन कौन से हैं। पहला आता है बॉक्साइट, जो कि प्रसिद्ध खान वीपा खान ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। वीपा खान है ऑस्ट्रेलिया की, जहां पे बॉक्साइट का उत्पादन होता है और बॉक्साइट के उत्पादन में ऑस्ट्रेलिया कौन से स्थान पर है? प्रथम स्थान पर है। ऑस्ट्रेलिया में विश्व का सर्वाधिक बॉक्साइट उत्पादन होता है कौन सी खान से? वीपा खान ऑस्ट्रेलिया। दूसरा आता है यूरेनियम, इसके भी सर्वाधिक भंडार ऑस्ट्रेलिया में है। और खान कौन सी है यूरेनियम की ऑस्ट्रेलिया में? रमजंगल खान। ये रमजंगल खान ऑस्ट्रेलिया में है, जिसमें यूरेनियम का उत्पादन होता है। सर्वाधिक भंडार भी यूरेनियम के ऑस्ट्रेलिया में है। फिर आता है सोना।
ऑस्ट्रेलिया में स्थित ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल में सोने की खाने हैं कालगुर्ली और कुलगार्ली। कालगुर्ली और कुलगार्डी खान है ये सोने की खाने हैं ऑस्ट्रेलिया में। अब आता है ऑस्ट्रेलिया का शहर मेलबर्न, जिसे ऊन बंदरगाह की संख्या दी जाती है। ऊन बंदरगाह की संज्ञा किसे दी जाती है? ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न शहर को। कैंटरबेरी घास का मैदान जो है ये भी शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान है। ऑस्ट्रेलिया में कैंटरबेरी घास का मैदान है और यहाँ पर डेयरी कृषि का विकास हुआ है और इसे पशुओं का स्वर्णिम चरागाह कहते हैं। इस कैंटरबेरी घास के मैदान को पशुओं का स्वर्णिम चरागाह कहते हैं और यहाँ पर डेयरी कृषि का विकास हुआ है। सर्वाधिक ऊन देने वाली भेड़ कौन सी हुए? मेरिनो, जो कि ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है। और इस मेरिनो भेड़ पालक जाति, भेड़ पालक क्या कहलाते हैं? जेकारू कहलाते हैं। और सर्वाधिक वृक्ष कहाँ कौन से पाए जाते हैं? आस्ट्रेलिया महाद्वीप में यूकेलिप्टस के, जिससे क्या प्राप्त होता है? गम या गोंद प्राप्त होता है। तो सर्वाधिक ऊन देने वाली भेड़ मेरिनो ऑस्ट्रेलिया में, भेड़ पालक क्या कहलाते हैं? जेकारू। और सर्वाधिक वृक्ष ऑस्ट्रेलिया में कौन से पाए जाते हैं? यूकेलिप्टस के, जिससे गम या गोंद प्राप्त होती है। अब आते हैं ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के पर्वत। दक्षिणी आल्प्स जो कि न्यूजीलैंड में स्थित है। दक्षिणी आल्प्स पर्वत न्यूजीलैंड में स्थित है। और यहाँ पर कौन सी जनजाति पाई जाती है? माओरी जनजाति पाई जाती है दक्षिणी आल्प्स में। और न्यूजीलैंड में चलने वाली गर्म पवन क्या कहलाती है? नॉर्वेस्टर कहलाती है। प्लेटिप्स या हाकविन जीव ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। प्लेटिप्स या हाकविन जीव या ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। और कोकाबर्रा पक्षी भी ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। व्यक्ति और भूमि का अधिकतम अनुपात जो है वो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में है, क्योंकि क्षेत्रफल और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा महाद्वीप है, इसलिए व्यक्ति और भूमि का अधिकतम अनुपात कौन से महाद्वीप में है? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में है। तो यह आपका हो गया ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप कंप्लीट। कल हम अंतिम महाद्वीप पढ़ेंगे, यूरोप महाद्वीप, फिर इसके बाद महासागर स्टार्ट होंगे। तो पढ़ते रहिए आपके अपने चैनल के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।